Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the medicine paracetamol. So medicine की जो डिटेल जानकारी हम आपको देने वाले हैं आज के लेक्चर में रिगार्डिंग द PARACETAMOL, कि जिसको हम पीसीएम भी कहते हैं। यहाँ पे इसकी आप टैबलेट्स देख सकते हैं कि PARACETAMOL का टैबलेट अवेलेबल होता है, एज वेल एज उसको पेरेंट्रली भी दिया जाता है पेशेंट्स को। तो उसका जो केमिकल नेम है वो है एसिटामिनोफिन। तो PARACETAMOL के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो let's start in this lecture. The expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, assistant professor, founder of PHARMAROCKS. Thank you friends for be in a one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल, यूज़ करिए आप PHARMAROCKS. एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से एंड आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो एक्सेस करिए study material in PDF as well as in a printed version, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अभी डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS. तो आज का जो हमारा टॉपिक है PARACETAMOL. तो paracetamol is a class of drug और medicine that mainly include as a analgesic and antipyretic. तो जब भी लिखनी होती है मेडिसिन की कैटेगरी, मेडिसिन की जब हमें कैटेगरी लिखनी होती है तो PARACETAMOL की जो कैटेगरी जो हम कहेंगे that is the analgesic and antipyretic drug, analgesic and antipyretic. फिर आपको अब माइंड में ये होगा कि what is the antipyretic, what is the word antipyretic. तो antipyretics are the medicines which are use to prevent और reduce the fever. कैसे मेडिसिन्स की जो हम fever के ट्रीटमेंट में यूज़ करें तो उसको हम कहते हैं antipyretic. एंड दूसरा जो वर्ड है analgesics medicine, that means medicines which are reduce और prevent the pain sensation. तो एनाल्जेसिक को हम analgesic as well as antipyretic दोनों कैटेगरी में रखते हैं, जिसके कारण paracetamol is use to treat fever as well as to reduce the pain sensation. तो ये मेडिसिन जो है वो पॉपुलर है fever की ट्रीटमेंट के अंदर कि, कि जो हम मेडिसिन्स का है fever के लिए, तो fever के ट्रीटमेंट में यूज़ होने वाली मेडिसिन्स के अंदर PARACETAMOL जो है वो टॉप पर है कि PARACETAMOL की जो antipyretic medicine भी कही जाती है एज वेल एज एनाल्जेसिक। तो जो fever के सिम्टम्स होते हैं कि जिसके अंदर fever भी रहता है, साथ ही साथ आपको जो पेन सेंसेशन होते हैं तो उसको रिड्यूस करने के लिए हम ये मेडिसिन को वाइडली यूज़ करते हैं। तो ये है PARACETAMOL. तो यूजुअल यहाँ पे हम स्ट्रेंथ देखें तो 500 mg strength की टैबलेट्स जो है वो अवेलेबल होती है मार्केट के अंदर। केमिकली जो देखें PARACETAMOL तो ये है उसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, और उसका जो हम केमिकल नेम देखें तो N acetyl N acetyl para aminophenol, इसलिए उसको एसिटामिनोफेन भी कहा जाता है। तो acetyl N acetyl para aminophen, तो ये जो है इम्पोर्टेंट है आपके लिए MCQ के लिए। This point is important for the multiple choice question. फिर ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको देखना देखेंगे तो जब आपको केमिस्ट्री पता होगी तो आपको पता होगा कि जब बेंजीन रिंग होती है फाइव मेंबर, और ये फाइव मेंबर बेंजीन रिंग के साथ जब OH ग्रुप लगता है तो वो स्ट्रक्चर बनता है फिनॉल का। तो यहाँ पे फिनॉल तो प्रेजेंट है स्ट्रक्चर के अंदर, यहाँ पे देख सकते हैं दिस इज द फिनॉल. फिर ये जो पोजीशन है वो कही जाती है पैरा पोजीशन, कि यहाँ पे जो यहाँ पे जो ऑर्थो लिखते हैं हम, ये मेटा, तो ये पैरा पोजीशन केमिस्ट्री के तौर से। तो पैरा पोजीशन पे एन एसिटाइल ग्रुप जो है वो जुड़ा हुआ है, जिसके कारण जो PARACETAMOL की जो केमिस्ट्री हम देखें, केमिकली देखें तो उसका जो केमिकल नेम है that is N acetyl para aminophenol. Amino group यहाँ पे देख सकते हैं आप एन एच। तो पैरा पोजीशन पे समझो कि ये फिनॉल है, तो पैरा पोजीशन पे amino group that means the N H two, that means the N H two. But यहाँ पे एन एच है एंड उसके साथ है C double bond O like this, कि यहाँ पे आप सी लिख सकते हैं डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे जो है वो वैलेंस वैकेंस वैलेंस है यहाँ पे। तो जो प्रॉपर हम स्ट्रक्चर देखें तो N-acetyl-para-aminophenol जो केमिस्ट्री के तौर से हम समझ सकते हैं कि ये जो पॉइंट इसलिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि एमसीक्यू के लिए काफ़ी आईएमपी है। काफ़ी बार जो क्वेश्चन है कि what is the chemical name of paracetamol, तो ये जो है वो बहुत बार एग्जाम्स के अंदर पूछा है। एज वेल एज स्ट्रक्चर भी आपको ड्रॉ करना हो तो सिंपली ये स्ट्रक्चर जो है वो आपको पता होना चाहिए ऑफ अ PARACETAMOL. आगे समझते हैं उसके कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल फैक्ट्स। तो फॉर्मूला जो उसका आप देखोगे तो C eight, C eight H nine N O two, C eight H nine N O two. Chemical name N-acetyl-para-aminophenol. उसके बाद उसकी Bioavailabilit हम देखें सो 63 से लेकर 89% जितनी Bioavailabilit हमें मिलती है PARACETAMOL की। प्रोटीन बाइंडिंग है उसका अराउंड 10 से लेकर 25% जितना। मेटाबॉलिज्म देखें तो प्रीडोमिनेंटली इन द लीवर, तो ये मेटाबॉलिज्म उसका होता है लीवर के अंदर। एलिमिनेशन हाफ लाइफ हम देखें तो that is 2 to 2.5 hours and excretion through urine around 85 to 90%। तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटिस्टिक्स की एग्जामिनेशन के लिए एज वेल एज समझो कि आप स्टडी कर रहे हैं PARACETAMOL के रिलेटेड, तो ये सब इंफॉर्मेशन जो है वो आपको पता होनी चाहिए अबाउट द PARACETAMOL. आगे समझते हैं कि ऑनसेट ऑफ एक्शन हम देखें तो उसकी जो एक्शन वो तो हमें पता है कि fever and pain sensation in our body दोनों को करती है reduce, reduce the fever and pain sensation in the body. तो pain relief onset by the route, route के अकॉर्डिंग टू देखें कि जब आप ओरली लेते हैं PARACETAMOL तो PARACETAMOL लेने के बाद मिनिमम 35 से 40 मिनट्स के अंदर उसकी एक्शन मिलना आपको स्टार्ट हो जाती है और आपको जो भी पेन सेंसेशन होंगे उसमें से मिल जाती है रिलीफ। तो जब आप उसको बाय माउथ मतलब कि उसका टैबलेट लेते हैं, उसका टैबलेट लेते हैं वो भी ओरली, तो ओरली टैबलेट लेने के बाद मिनिमम 35 से 40 मिनट्स के अंदर उसकी जो है वो आपको एक्शन मिलना स्टार्ट हो जाती है। कि समझो कि आप ये टैबलेट डोजेस फॉर्म लेते हैं तो 35 से 40 मिनट लगेंगे बाय माउथ, ओरल कैविटी से लेके टैबलेट को आप स्वेलो करेंगे।
सेकंड देखिए कि समझे कि PARACETAMOL की आपने बकल टैबलेट ली है। बकल टैबलेट के मतलब कि आप आपके चीक्स और टीथ के बीच में रखेंगे, तो ये जो बकल टैबलेट के अंदर कि जो बकल कैविटी में रखी जाती है, बकल कैविटी के अंदर कि बिटवीन टीथ एंड चीक्स, कि between the teeth and cheeks जब आप रखते हो टैबलेट को तो वो कही जाती है बकल टैबलेट बकल कैविटी के अंदर। और जब ये बकल टैबलेट आप यूज़ करते हैं PARACETAMOL का तो वो आपको एक्शन देता है बिटवीन 15 टू 20 मिनट्स के अंदर। और उससे भी फास्ट एक्शन आपको चाहिए तो इंट्रावेनसली उसका इन्फ्यूज़न या फिर उसका इंजेक्शन जो है वो आपको लगाया जाता है और वो मिनिमम 8 से लेकर 10 मिनट के अंदर उसकी एक्शन देना स्टार्ट कर देता है। तो ये है very very most important points of paracetamol की जो ऑनसेट बाय रूट की कितने टाइम में कौन से रूट से आपको एक्शन मिलती है PARACETAMOL की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि बाय माउथ 35 टू 40 मिनट्स के अंदर कि जब आप टैबलेट लेते हैं ओरली और वो टैबलेट को स्वेलो करते हैं तो ये टैबलेट जाती है स्टमक में और उसके बाद उसकी एक्शन स्टार्ट होती है बाय माउथ। बकल टैबलेट की जो बकल कैविटी के अंदर आप रखते हैं between the teeth and cheeks, और इंट्रावेनस के डायरेक्टली आपको इंजेक्शन दिया है या फिर आपको सलाइन के अंदर दिया है, ड्रिप के अंदर इन, उसका इंजेक्शन या फिर डायरेक्टली PARACETAMOL का इन्फ्यूज़न आपको लगाया गया है, तो वो 8 से लेकर 10 मिनट के अंदर आपको एक्शन देना स्टार्ट कर देता है। तो ये समझ लिया आपने onset of action, very very most important. तो ये अच्छे से आपको याद रखना है। अब समझ, समझते हैं उसकी MECHANISM. तो the exact mechanism of the acetaminophen is not known, कि एग्जैक्ट उसके MECHANISM जो है वो, अ, पता नहीं है किसी को भी अभी तक, बट अंदाजा लगाया जाता है कि एसिटामिनोफेन में, यहाँ पे इसीलिए वर्ड में लिखा है इसलिए कि उसका मतलब हुआ है शायद, कि acetaminophen inhibit the nitric oxide pathway that is mediated by a variety of neurotransmitter receptor include NMDA, कि जो हम NMDA receptors जो कहते हैं कि जिसका फुल फॉर्म है N methyl D aspartate and the substrate P, resulting in elevation of pain threshold.
तो ये एक अंदाज़ा लगाया जाता है, ये फर्स्ट इसकी MECHANISM की जो अफेक्ट करती है एनएमडीए रिसेप्टर के ऊपर, कि जो एनएमडीए रिसेप्टर जो हम कहते हैं उसके ऊपर अफेक्ट करती है। और दूसरा अंदाज़ा ये लगाया जाता है कि it may reduce the production of prostaglandin in the brain, कि हमारे ब्रेन के अंदर जो प्रोस्टाग्लैंडिन होता है उसका प्रोडक्शन रिड्यूस करता है। तो इसके कारण जो पेन सेंसेशन कम होते हैं हमारी बॉडी के अंदर PARACETAMOL लेने के बाद, कि जब आपको कोई पेन हो रहा हो, बॉडी पेन तुरंत से बंद हो जाता है, एज वेल एज fever भी ये खाने से रिड्यूस हो जाता है। तो एग्जैक्ट MECHANISM तो पता नहीं है, इवन आप जो सर्च करेंगे अलग अलग रिव्यूज़ एंड रिसर्च आर्टिकल, वहाँ पे भी आपको यही पॉइंट्स मिलेंगे। बट जो अंदाज़ा लगाया जाता है कि acetaminophen may inhibit the nitric oxide pathway mediated by a variety of neurotransmitter receptor including NMDA and substrate P, resulting in the elevation of pain threshold. और दूसरा अंदाज़ा लगाया जाता है कि वो रिड्यूस करता है प्रोस्टाग्लैंडिन का प्रोडक्शन इन ए ब्रेन। तो ये दो आपको याद रखनी है, MCQ में इसमें से पूछे जा सकते हैं। फिर PARACETAMOL के हम कुछ पॉपुलर कॉम्बिनेशंस देखें तो PARACETAMOL का COMBINATION रहता है कैफीन के साथ, कि PARACETAMOL की 500 mg स्ट्रेंथ रहेगी उसमें और कैफीन रहेगा अराउंड 25 mg। फिर PARACETAMOL का COMBINATION रहता है डोमपेरिडोन के साथ। PARACETAMOL तो फिक्स 500 बट डोमपेरिडोन 10 mg स्ट्रेंथ में, कि जो वॉमिटिंग के लिए यूज़ होती है, एंटी इमेटिक मेडिकेशन है, प्रिवेंट करती है वॉमिटिंग वगैरह। फिर PARACETAMOL का कोडिन फॉस्फेट के साथ भी COMBINATION होता है 30 mg स्ट्रेंथ के साथ। फिर aceclofenac 100 mg and paracetamol 325 mg, ये COMBINATION रहता है। तो एसिक्लोफेनेक का तो ये COMBINATION आपको कई बार पता होगा कि एसिक्लोफेनेक 100 mg और साथ में PARACETAMOL होता है 325 mg या फिर 350 जितना। तो ये COMBINATION काफ़ी पॉपुलर है एसिक्लोफेनेक के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एसिक्लोफेनेक एंड PARACETAMOL के टैबलेट्स। उसके अलावा PARACETAMOL का जो COMBINATION जो है एक और popular, that is paracetamol 500 mg, उसके साथ डाइफेनहाइड्रामाइन 25 mg रहता है, फिनाइलेफ्रिन 5 mg और कैफीन 30 mg।
तो ऐसा COMBINATION तब यूज़ होता है कि जब पेशेंट को fever भी है, कफ भी है, कोल्ड भी है एंड रनी नोज जैसी कंडीशन की, जैसे आप फ्लू लाइक सिम्टम्स जो हम कहते हैं कि fever को, पेशेंट को fever भी है, मतलब कि जो बुखार भी है, खांसी भी हो रही है, नाक में से पानी निकल रहा है, बॉडी पेन्स हो रहे हैं, तो उस वक्त ये COMBINATION काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। As well as paracetamol and phenylephrine के COMBINATION भी यूजफुल है कफ एंड कोल्ड की condition as well as fever के अंदर। तो ये पॉपुलर COMBINATION ऑफ PARACETAMOL. अलग अलग उसके डोजेस फॉर्म देखें तो PARACETAMOL का syrup as well as suspension form भी अवेलेबल होता है मार्केट के अंदर। फिर उसका इन्फ्यूज़न, नॉर्मल जो टैबलेट्स होती है वो as well as buccal tablets भी अवेलेबल होती है। ये जो टैबलेट्स है वो हम यूजुअली जो ऑलवेज यूज़ होती है PARACETAMOL की ओरली लेने वाली टैबलेट्स, और ऐसे टैबलेट्स भी होते हैं कि जो बिटवीन टीथ एंड चीक आप रखते हैं कि जो बकल टैबलेट की बात होती है। After that as a suspension के paracetamol is common pain killer for childrens, तो इसीलिए PARACETAMOL का COMBINATION आइबुप्रोफेन के साथ भी काफ़ी अच्छा रहता है, आर एक्स ओनली रहता है ये, प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के साथ छोटे बच्चों को दिए जाते हैं ये। तो common pain killer as well as reduce the fever in children. It is often used to treat the headache, stomach, stomach pain, ear pain and cold symptoms. कि stomach aches, earaches as well as जो हेडेक की जो हम बात करते हैं, तो ये सभी के अंदर कि स्टमक के अंदर आपको पेन हो रहा है, हेड के अंदर पेन हो रहा है, ईयर के अंदर पेन हो रहा है, कोल्ड के लाइक सिम्टम्स है चिल्ड्रंस के अंदर एज वेल एज इन्हें नॉर्मल पेशेंट्स के अंदर, एल्डर एज के पेशेंट या फिर नॉर्मल एडल्ट पेशेंट्स के अंदर, सभी के अंदर ये ये सिम्टम्स को भी क्योर करता है। It also use to bring down a high temperature, that means a fever, and it is available as a syrup और इन ए सस्पेंशन फॉर्म। कि ऐसे पेशेंट के समझो कि टैबलेट स्वेलो नहीं कर सकते तो उनके लिए ये COMBINATION काफ़ी बेस्ट रहता है कि difficulty in swallowing the tablet, कि टैबलेट को स्वेलो करने में डिफिकल्टी हो रही है कि समझो कि चिल्ड्रंस को ऐसा होता है, as well as aged patients होते हैं, एल्डर एज वाले पेशेंट होते हैं, एज वेल एज कोई ऐसा है कि टैबलेट कंफर्टेबल नहीं होते, तो उन सभी के लिए सस्पेंशन या फिर सिरप फॉर्म काफ़ी पॉपुलर है।
तो paracetamol 10 M G per M L solution for infusion is also use as analgesic, कि जो उसका इन्फ्यूज़न रहता है and relieve the pain and antipyretic, lower the fever. It is use for short term treatment of moderate pain, specially the following surgery. समझो कि पेशेंट को सर्जरी भी हुई है और उसके बाद समझो कि कंप्लीटली बेड रेस्ट पे है पेशेंट, पेन हो रहे है उसको, तो उस वक्त PARACETAMOL का इन्फ्यूज़न काफ़ी इफेक्टिव रहता है पेशेंट के लिए, कि साथ में उसको रेस्ट भी हो जाता है एज वेल एज इन्फ्यूज़न के तौर पे आप उसको देते हैं तो उतनी डिफ़िकल्टी भी नहीं रहती कि समझो कि पेशेंट अनकॉन्शियस टाइप का है तो उस वक्त जब आप बाय ड्रिप, इंट्रावेनस ड्रिप से जब आप ये इन्फ्यूज़न लगाते हैं तो काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होता है पेशेंट के अंदर। साइड इफ़ेक्ट्स भी जानना ज़रूरी है कि PARACETAMOL के कारण एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती है, कि समझो कि आपको PARACETAMOL की एलर्जी है तो आपको एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप हो सकती है आपके अंदर और उसके कारण रैशेस एंड स्वेलिंग। इवन समझो कि एक्सेसिव डोज के अंदर लिया जाए PARACETAMOL को, कि उसका जो नॉर्मल डोज होता है कि समझो कि आप 500 M G three times a day लेते हैं, तो इतना जो है वो मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज हम कह सकते हैं कि एक टैबलेट आप वन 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 जो हम लिखते हैं तो that is the maximum tolerated dose कि ये इट इज़ ओके। और ये समझो कि आप टू टू थ्री डेज के लिए लेते हैं तो दैट इज़ ओके. बट समझो कि यही सीक्वेंस आप पंद्रह दिन तक लेते हैं, ट्वेंटी डेज तक लेते हैं, तो उसके कारण आपको दूसरी साइड इफ़ेक्ट्स और हो सकती है, that is the liver damage. तो गलती से भी ऐसा ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन दिन तक समझो कि आप पर डे तीन टैबलेट लेते हैं तो दैट इज़ ओके. बट समझो कि आप वो दो से तीन दिन को आगे बढ़ा के आप सेवन डेज तक लेते हैं उस तरह से, वहाँ से भी आगे बढ़ के फोर्टीन डेज और फिफ्टीन डेज तक लेते हैं, ट्वेंटी वन डेज तक लेते हैं, तो ये सभी जो है वो एडवाइजेबल नहीं रहेंगे, बिकॉज उसके कारण हो सकती है ये हिपेटोटॉक्सिसिटी की, जिसको हम कहते हैं लीवर डैमेज, कि एक्सेसिव डोज में समझो कि आप काफ़ी दिनों तक ये पैरासीटामोल्स खाते हैं तो that may damage your liver. तो ये खास अच्छे से ध्यान रखना है कि लीवर डैमेज ना हो आपका, हिपेटोटॉक्सिसिटी ना हो, इसलिए PARACETAMOL तब भी यूज़ करके जब आपको fever हो, एज वेल एज आपको पेन हो रहा हो और एकदम माइल्ड जैसा fever हो तो दिन में आप 250 mg जितना मॉर्निंग में ले और 250 mg tablet समझो कि आप नाइट में लेंगे तो भी इनफ रहेगा। एक्सेसिव डोज लेने की ज़रूरत नहीं रहती। एक्सेसिव डोज दे कि जब आपको काफ़ी हाई fever है, ठीक नहीं हो रहा, समझो कि दो से या तीन दिन तक fever क्योर नहीं होता PARACETAMOL खाने से, तो ज़रूर से आपको आगे दूसरे रिपोर्ट्स करवा के प्रॉपर ट्रीटमेंट करवानी चाहिए। बट कंटिन्यूसली आप PARACETAMOL खाते रहेंगे काफ़ी दिनों तक तो उसके कारण लीवर डैमेज हो सकता है, एज वेल एज उसके एक्सेसिव डोज लेने से भी आपको लीवर डैमेज की जो हिपेटोटॉक्सिसिटी जो हम कहते हैं वो हो सकता है। उसके अलावा जो flushing, low blood pressure and fast heart beat, this can sometime happen when paracetamol is given in hospital into a vein in your arm. कि जब आपको वेन के अंदर इंट्रावेनसली जब PARACETAMOL का इंजेक्शन कई बार लगाया जाता है तो ये प्रॉब्लम्स जो है वो कई बार क्रिएट होते हैं in patients. And dark urine and clay colour stool is also a one of the side effect of paracetamol. तो सबसे पहले तो जो ओरली टैबलेट लेती ली जाती है तो उसके कारण ये खास हो सकता है लीवर डैमेज। तो गलती से भी उसके एक्सेसिव डोज ना ले, आप प्रॉपर डायग्नोसिस के साथ या फिर एडवाइजर के साथ ही यूज़ करें तो that was more beneficial for you. So thank you friends for attending this lecture. जरूर से ज्वाइन करिए WhatsApp groups nine four two six one eight zero three six WhatsApp helpline number से। अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सब्सक्राइब करिए channel as well as use करिए PharmaRocks. Download the app PharmaRocks Android app on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Access कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. So good luck and all the best.